ऐसा पहली बार नहीं हुआ कि घाटी में धर्म परिवर्तन पर माहौल खराब हुआ हो। ये और एक और मामला बीते दिनों सामने आया और उसके बाद तमाम जितनी भी राजनीतिक पार्टी के बड़े बड़े नेता थे, उन्होंने अपनी अपनी टिप्पणियां दी। और आज इस धर्म परिवर्तन पर जो जबरन धर्म धर्म परिवर्तन किया जा रहा है, चाहे हम पाकिस्तान की बात करें, चाहे घाटी की बात की जाए, क्योंकि डोगरी च भी आखदे कि धियां सब दी साझियां होंदियां ते बेटियां सबकी एक जैसी होती हैं और हमें बेटियों के लिए हर एक वो कदम उठाना चाहिए जिससे हमारी बेटियां जो है सेफ रह सकें। और आज इस पर चर्चा करेंगे प्रदेश कांग्रेस के सीनियर लीडर रमन भल्ला हमारे साथ मौजूद हैं। भल्ला साहब, क्या लगता है जिस तरह से घाटी में माहौल गरमाया हुआ है और जबरन धर्म परिवर्तन की बातें जो है सामने आ रही हैं, क्या लगता है इस पर कोई कोई ना कोई कानून वगैरह या कुछ बनना चाहिए?
अब ये बाल तो भाजपा की कोर्ट में है, संसद उनके पास है, जम्मू कश्मीर उनके पास है। और हम लोगों ने तो स्टार्टिंग से यहाँ पे कहा कि जब जबरन ऐसा धर्म परिवर्तन, उसके हम लोग खिलाफ यहाँ पे हैं। जबरन ज़बरदस्ती कोई चीज़ यहाँ पे हो तो उसके लिए तो सब लोगों को, जितने भी आदमी हैं, जितने भी शख्सियतें यहाँ पे हो, किसी भी पैमाने पे यहाँ पे हो, उनको एक सुर के साथ एक सुर मिलाना चाहिए। और जिसका जिक्र आप लोग कर रहे हैं उसमें मैं समझता हूँ कि काफ़ी हद तक जो मुस्लिम बरादरी के लोगों ने भी इसका एक किस्म की निंदा भी यहाँ पे किया और मसला कहीं ना कहीं सुलझा पाए। लेकिन सिर्फ वो कश्मीर घाटी की बात नहीं करें, उधमपुर का भी कल वाक़या काफ़ी चर्चा में यहाँ पे है। तो ये हो क्या रहा है, ये यहाँ पे पोजीशन जो है, स्थिति बड़ी असमंजस में पोजीशन में है। भाजपा को चाहिए कि इस ढंग की वारदात को, जहाँ ज़बरदस्ती कोई चीज़ यहाँ पे हो, उसमें रोकथाम लगनी चाहिए। हर एक की आस्था अपने अपने धर्म पे यहाँ पे होती है। किसी ऐसी ताकत को मौका ना मिले कि वो अपनी सियासी रोटियाँ सेक पाए। हाल ही में दो चार दिन पहले काफ़ी माहौल गरमाया यहाँ पे था, सब साथियों की नज़र इस पे यहाँ पे टिकी थी। तो अब भाजपा को किसने रोका है भाई? आप संसद में हैं, आप बिल लाइए जिस ढंग से आप करना चाहते हैं, आप तो उनके पास है। जब संसद में आएगा तो उसके लिए हमारी पार्टी लीडरशिप अपनी रणनीति यहाँ पे बनाएगी।
जी।
तो इसके लिए तो अब खेमा तो भाजपा के पास यहाँ पे है कि आप जिस ढंग से वो बोलते हैं भाई जम्मू कश्मीर में जिसको इन लोगों ने रियासत को तोड़ के यूटी बना दिया, ये बड़ा तूफान खड़ा करना चाहते थे कि हम इसलिए यहाँ पे चीज़ें कर रहे हैं कि सब लोगों को जो पहले नहीं हुआ वो उसको हम लागू करके स्थिति काबू में ला पाएंगे। तो ये मेरे को तो लगता है कि बिल्ली थैले से बाहर आ रही है और धीरे धीरे ऐसे मुद्दे जो पहले कभी देखने को नहीं मिलते थे, सुनने को नहीं मिलते थे, आज वो जबरन चीज़ों का वाक़या, एक वाक़या नहीं, लगातार सीरीज़ ऐसी वाक़या है। तो उसके साथ अगर कोई अपनी रजामंदी से किसी ढंग से जाता है, वो भी क्योंकि डिफरेंट जो बयानात यहाँ पे आए हैं संजीदगी से, क्योंकि ये भाजपा ने तो कभी कोई निष्पक्ष जांच करानी नहीं, चाहे किसी एमएलसी ने कोई दावे रखे हों वो भी जांच नहीं कराएंगे। फैसला तो फिर जब कोई पब्लिक डोमेन में आ जाए उसके लिए तो इंडिपेंडेंट अदारा यहाँ पे होता है। एलजी साहब को तो चाहिए था कि इस ढंग से थारो प्रोब हो, थारो जांच हो कि किस ढंग से क्या स्थिति बनी।
भाजपा भाजपा अध्यक्ष तो कह रहे थे इस पर पूरी जांच होनी चाहिए और हम जो है इस पर संज्ञान लेंगे।
कब लेंगे? वो तो बैठे हैं, वो बैठे थे। अब उनको कहते हैं खड़े होकर नज़र लगाएं आपने इर्द गिर्द क्या हो रहा है यहाँ पे। तो मैं तो यही कहूँगा कि अब सिर्फ कहने से बात नहीं होगी, लालीपॉप नहीं चाहिए, टोल प्लाजा हटा दूंगा, उखाड़ दूंगा, वो नहीं चाहिए लालीपॉप। ज़मीनी सतह पे काम चाहिए, ज़मीनी सतह पे जिस ढंग से ये जबरन का इशू हुआ, किसी समुदाय को ठेस ना पहुँचे। हम सब लोगों को ऐसे काम करने चाहिए, हर एक समुदाय अपने अपने तरीके से शांतिपूर्वक ढंग से यहाँ पे रहे, जो ऑलरेडी जम्मू कश्मीर एक हमेशा भाईचारे का मिसाल रही है।
बिल्कुल।
आप देखो हर जगह पे किसी भी तबके से हो, बम बोले की बातें करें तो हम लोगों को मिसाल देते हैं कि अमरनाथ यात्रा में हिंद मुस्लिम बरादरी का अल्लाह के नाम के नारे माला जपता है और ऊपर बम बम बोले जिंदा का नारे जो है वो हिंदू धर्म का होता है।
बिल्कुल।
बुजुर्ग आदमी को कंधों में बिठा के बाबा अमरनाथ के दर्शनों के लिए जाते हैं। तो ये मिसाल आज की नहीं, कई सदियों में रही है। उसको ठेस पहुंचाने के लिए कुछ ताकतें जिनका अपना वजूद कुछ नहीं, इस धार्मिक भावनाओं को भड़का के अपनी सियासी रोटियां सेकना चाहते हैं। लेकिन उम्मीद करते हैं कि जम्मू कश्मीर के अवाम ने कई दिनों से काफ़ी कुछ सहा है, उसमें कहीं ब्रेक यहाँ पे लगने की ज़रूरत है। जबरन कोई चीज़ ना हो पाए उसके लिए सारे बुद्धिजीवी एकजुट होकर आवाज़ लगाएं ताकि अपने अपने तरीके से कहीं पे भी ऐसी चीज़ ना हो। मेजॉरिटी वाला माइनॉरिटीज़ को छोटा भाई समझे और माइनॉरिटीज़ वाला मेजॉरिटी वाले को बड़ा भाई समझे, तब जाके हम अपने मुल्क को मजबूती की ओर ले जा सकते हैं।
बिल्कुल। एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा, चाहे हम सोशल मीडिया की बात करें, Facebook की बात करें, Twitter की, तो टिप्पणियाँ की जा रही हैं जिससे माहौल ख़राब हो, तो क्या लगता है कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ों पर जल्द से जल्द जो है रोक लगनी चाहिए उन लोगों पर जो फेक आईडीज़ का सहारा लेकर जो है समाज को जो है अशांति में तब्दील करना चाहते हैं?
बिल्कुल, हर एक जगह पे कार्रवाई, किसी को ऐसी चीज़ें करने की ज़रूरत क्या है? पीसफुल माहौल जो उसको डिस्टर्ब करने की कोशिश यहाँ पे की जाती है, ऐसे तत्वों पर नज़र रखने की ज़रूरत है। और उम्मीद करते हैं कि आप ही के माध्यम से सब लोगों को अपना दिमागी संतुलन ध्यान में रखते हुए ऐसी चीज़ों में कोई भी पार्टिसिपेशन, कोई रोल अदा नहीं करना चाहिए। इन लोगों को समझाने का प्रयास करना चाहिए जो इस तरीके से बातें करके एक कन्फ्यूजन का माहौल, एक लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम को पैदा करने की कोशिश यहाँ पे करते हैं।
लव जिहाद की बात करें तो वो भी मामले अब सामने आ रहे हैं, तो किस तरह से आप देखते हैं?
अब ये जो जिहाद का मसला, पहले तो यूपी वगैरह में सुनते थे, कहाँ पे क्या हुआ, तो यहाँ पे किसी की कंसेंट है या किसी की कंसेंट नहीं है, कानूनी प्रतिक्रिया भी उसकी यहाँ पे होती है। लेकिन जबरन कोई चीज़ करना, उसके लिए सब लोगों को एकजुटता दिखानी चाहिए।
जी।
और हाल ही में जिस ढंग से इशू पहले निकल के आया, तमाम बुद्धिजीवी लोग किसी भी वर्ग के हों, चाहे हिंदू हों, मुस्लिम हो, सिख हों, उन्होंने इस आवाज़ के साथ, इस सुर के साथ अपना सुर मिलाया है और तभी जाके ये मसला सॉल्व हो पाया।
ऑल पार्टी मीटिंग के बारे में अगर मैं एक सवाल पूछूं सर, ऑल पार्टी मीटिंग के लिए तमाम जो है राजनीतिक दल के बड़े बड़े नेता गए मोदी साहब से मिलने, तो क्या लगता है आपको कि किसी भी बड़े नेता ने अगर जम्मू कश्मीर के स्वास्थ्य विभाग की बात की जाए तो उस ओर किसी ने भी बात जो है सामने नहीं रखी?
मेन मकसद है स्वास्थ्य की तो बात तब करते जब हम सब लोग तंदुरुस्त होते। भाजपा ने, केंद्र ने ऐसी जन विरोधी नीति यहाँ पे अपनाई कि दो साल में कोरोना तो अब यहाँ पे आया है, उससे पहले हम पैरालिटिक मोड में चले गए थे, जो फैसला पाँच अगस्त को आया जब हमारी रियासत का दर्जा छीना गया। हर मुद्दे पे बात होनी चाहिए, क्योंकि उस मीटिंग में एजेंडा कोई नहीं था। और जो यहाँ पे अपनी पीठ थपथपाते हैं कि हम सब लोग, हमारी पार्टी, जो जिनके नाम पे जीत के आए, जब उनकी शरण में जाते हैं तो भीगी बिल्ली की तरह बैठे जाते हैं, मुंह से लफ्ज़ तो निकालते क्योंकि एजेंडा कोई नहीं था। इस चीज़ को लेके जम्मू के अवाम को ठेस ज़रूर पहुंची है कि जो कल तक दावे यहाँ पे करते थे, जब सामने बात करने की बात आए तो टाइम टाइम फिस हो गई इनकी। बाकी पार्टियों ने तो खुल के अपने मैदान में प्रेस वार्तालाप से लोगों के बीच में जाके बातें रखी, अब मांगी यहाँ पे रखी कि इन चीज़ों के लिए फौरी तौर पे आप चुनाव करवाइए, डिलिमिटेशन भी हो जाए और ये किस ढंग से हो ताकि रियासती चुनाव यहाँ पे हो, रियासत में सरकार यहाँ पे बन जाए, और तब जब रियासत का दर्जा मिल जाए और गवर्नर साहब उसकी देख रेख करें।
ऑल पार्टी मीटिंग में जाने से पहले हमने अध्यक्ष साहब से बात की थी, भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष रविंद्र रैना साहब से। उन्होंने कहा था कि अब हम बहुत जल्द जो है पीओजेके भी जो है वो लेंगे, जो पाकिस्तान के कब्जे में वाला हमारा जम्मू कश्मीर। क्या लगता है कब तक ले पाएंगे?
काफ़ी देर हो गई, अब हंसी भी आती है। किसने रोका? अब उनकी सरकार है, इतनी मेजॉरिटी है, संसद में पूरी ताकत है, तो कौन रोक, इनको रोक रखा है? ये ईद वाले दिन अच्छी बात है, ये मिठाइयाँ भी देते हैं उधर से, और उधर से ड्रोन भी आ रहे हैं। ये अपनी पहले पॉलिसी तो तय करे। ड्रोन का अटैक हमारे इस जगह पे आर्मी के टेक्निकल एयरपोर्ट पे उसकी वारदात होना, ये देश के ख़िलाफ़ हमला है और हम लोग सब देश के साथ खड़े हैं, प्रधानमंत्री के साथ खड़े हैं। लेकिन वाजह इनकी परेशानी क्या है? ये साड़ियों का दान प्रदान भी करते हैं। मनमोहन सिंह जी तो कभी गए नहीं, बगैर बुलाए भी वहाँ पे जाते हैं। तो आज स्थिति क्या है यहाँ पे? टेररिस्ट का फ्लो तो लगातार यहाँ पे चल रहा है, उस पर रोकथाम लगाने की ज़रूरत है, कड़ी कार्रवाई करने की ज़रूरत है। हमारे सारे लोग जो हैं इस चीज़ को लेके चिंतित है कि जो पिछले कई दिनों से लगातार सीरीज जो एक्टिविटी हो रही है, चाहे वो किसी सरपंच की हत्या हो, चाहे किसी और नेता की हत्या हो, चाहे किसी पुलिस वाले की शहादत का मसला है, पूरी पूरा पूरा परिवार उसका शहादत के तौर पे उस दौर से यहाँ पे गुजरे, हर जगह पे। और इधर ड्रोन की एक्टिविटी लगातार चार दिन से लगातार यहाँ पे चल रही है। तो क्या जो कल तक दावे करते थे बिल्कुल सब कुछ ठीक हो गया, नोटबंदी के बाद हमने आतंकवाद की कमर तोड़ दी, तो आपके वो जो बयान लोगों को गुमराह करके नोटबंदी से पैसा भी आपने पूरा रिजर्व बैंक में आ गया, और नोटबंदी के बाद तो यही हमने सोचा था शायद कमर टूट गई है आतंकवाद। तो आप देखें पिछले कई दिनों से वारदातों का सिलसिला जारी यहाँ पे है। आप स्ट्रेटजी बनाओ, अपना सिक्योरिटी ग्रिड को एक्टिवाइज करने की ज़रूरत है, कोऑर्डिनेशन आपस में करने की ज़रूरत है, जो हो भी रही होगी हम उस पर टिप्पणी यहाँ पे नहीं करते। हम उस हर एक पुलिस के छोटे जवान हो या बड़े अफसर हो, प्रशासन के साथ इस तरीके के साथ हम सब लोग उनके साथ हैं, क्योंकि उन्होंने भी बहुत दौर यहाँ पे देखा, मुश्किल दौर से निकल रहे हैं। लेकिन स्ट्रेटेजिकली सरकारों का जो काम यहाँ पे है, तो मैं समझता हूँ कि जब अमरनाथ यात्रा को रद्द कर दिया गया तो उन्होंने हमारे जम्मू कश्मीर के अवाम जो टूरिस्टों पे डिपेंड करते थे उनके ज़ख्मों पे नमक छिड़ दिया। और भाजपा के लोगों के मुंह से नहीं निकला कि जनाब हमारी आस्था का सवाल है। भाई कांग्रेस ने भी पूरी ताकत आतंकवादियों ने जोर लगा दी, लेकिन कांग्रेस ने सारे लोगों ने मिलके थ्री टायर सिस्टम रखा, लेकिन राज यात्रा बंद नहीं करने दी।
एक एक ना वीडियो वायरल हो रही थी सोशल मीडिया में, कांग्रेस भाजपा के ही नेता थे, उनके जुबान से निकला कि पाकिस्तान में बैठे हमारे आतंकवादी। तो क्या लगता है कि ये सिर्फ, क्योंकि इससे पहले ही बहुत सारी वीडियो उनकी वायरल हुई है, तो कहीं ना कहीं ये लोगों के दिलों की आहत हो सकता है, उनकी भावना को आहत हो सकता
ये इनके ऐसे कहते हैं, इनमें से एक नेता की बात नहीं, किसी एक नेता ने तो ये भी कहा था हमें पता होता बुरहान वानी को नहीं मारते। किसी एक नेता ने ये भी कहा कि भाजपा के नेता, बड़े उच्च स्तर के नेता, जनाब आर्मी यहाँ पे ज्यादती कर रही है। भाई भाजपा वाले उनसे पूछ लो, आप कौन सी बातें यहाँ पे करते हो, आप, आप फौज को दूसरे को डिमोरलाइज करने की बातें करते हैं। ये उनकी टिप्पणी का उनका जवाब देना नहीं। लोग भाजपा के नेताओं को हंसी मजाक में लेते हैं, आऊँ बैठे ना टोल प्लाजा हटाई उड़ूँ नहीं हटा। वकीलों को हड़ताल के लिए इतना करना पड़ा, वकील अपनी जगह काम करें। एम्स के लिए 25 विधायक चुन के भी भेजे, सारे जो महारथी बनते थे, जम्मू के लोगों को तीन दिन बंद करके संघर्ष करना पड़ा, मरण मरते बैठना पड़ा, तब जाके एम्स लिया। तो बताओ कहाँ पे इनकी तरफ से कोई देन यहाँ पे जम्मू कश्मीर के सिलसिले में लोगों को मिली, लोगों को राहत यहाँ पे मिली है? क्या ये जम्मू के लोग ये इतना ही बता दें कि हमने जम्मू में कोई टूरिस्ट डेस्टिनेशन सेंटर, हमारी तो वही मांग है ना, आज कहाँ पे हमारे को टूरिस्ट डेस्टिनेशन ये लोग बना पाए? हर मरले में, हर चीज़ पे ये लोग फेल हो गए। रिफ्यूजियों को गुमराह करके वोट ले गए, लेकिन साढ़े पाँच लाख से तीस लाख का पैकेज की घोषणा करते रहे। और यही जो सब कमेटी इनके बड़े बड़े दिग्गज नेता, नाम क्या लूँ उनको खुद मालूम है, उन्होंने लिख दिया जनाब इसमें ज़रूरत नहीं है रिफ्यूजियों को वोट देने की। वोट लेने के लिए आप तीस लाख का पच्चीस लाख का उनको सियासी वो जुमलेबाजी उनके साथ करते हो, जब वोट बटोर लिए तो फिर उसके बाद यही बातें रिफ्यूजी की बातें भी मोदी साहब के पक्ष में कर देते ना जम्मू के चैंपियन, जनाब रिफ्यूजियों का पच्चीस पच्चीस लाख और कोई बात नहीं यहाँ पे की। तो जो जब वक्त यहाँ पे आया इनकी बात रखने का, उस वक्त ये हाथ खड़े कर गए और यहाँ पे बोलते हैं हूँ बैठे था। ये भाजपा के अध्यक्ष की बात नहीं, मैं दिल से उनका सम्मान करता हूँ क्योंकि इंटरनेशनल लीडर जब इंटरनेशनल लेवल के आदमी हो जाए तो उसका दिल से सम्मान करते हैं। लेकिन हमें डिलीवरी सिस्टम चाहिए, ग्राउंड में सिस्टम चाहिए कि आप लोग हमारे यहाँ पे हम लोगों ने फिर भी इतने एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बना के लोगों को डोर स्टेप होनी और उसी का उद्घाटन करके ये अपने खाले खेमे में डालते हैं। लेकिन जनता सारे समझती है कि अपनी तरफ से कोई भी चीज़ ये लोग शुरुआत उसकी नहीं कर पाए। और आज भी जिस ढंग से ये चीज़ें यहाँ पे हमारे रिसोर्सेज जो ख़त्म हो, हो रहे हैं उसके लिए भाजपा तो जिम्मेवार है। आज बताए कि डी एक मकान बनाना कितना मुश्किल हो गया। डीसी साहब रेत और बजरी के रेट फिक्स करते हैं, एक महीने से ज़्यादा हो गया।
जी।
या भाजपा के लोग इतना ही बता दें, किसी एक जगह पे उस रेट पे कहीं बजरी या रेत मिली है? सामने सामने उसका रेट कीमतें इतनी हो रही तो गरीब आदमी मकान कहाँ बनाएगा? रोटी के सिलसिले में आप राशन डिपो में जो हम पैंतीस किलो के हिसाब से स्केल राशन दिया करते थे, आप ये रोटी भी पूरा नहीं दे पाए। मकान की कीमत इतनी, बिल्डिंग मटेरियल की इतनी कीमत होगी कि माफिया ऑपरेट हो रहा है, बाहर से लोग आ रहे हैं, तो लोग कहाँ जाएंगे? बिजली है, ये लोग अपनी बात यहाँ पे रख सकें, कोई इनकी बात सुनने वाला यहाँ पे हो। तो आज जो जिस ढंग से हम लोगों ने पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट बनाया था कि किसी आदमी की दरख्वास्त किसी जगह पे चले जाए, बिजली का कनेक्शन लेना है, पानी का कनेक्शन लेना है या और भी, इतने टाइम बाउंड बैंडर में उसका डिस्पोजल हो जाए।
बिल्कुल।
आज तो डिलिमिटेशन कमीशन की बातें भी प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने हुई, लेकिन कोई सीमा नहीं तय कर पाए ये डिलिमिटेशन कितने दिनों के अंदर कंप्लीट होगा, कितने दिनों में आप स्टेट का दर्जा देंगे।
देंगे।
तो चुनाव का माहौल तो तभी बनेगा ना जब जम्मू कश्मीर का पूरा अवाम दिल से इस चीज़ के लिए यहाँ पे जुट जाए।
चलिए, शुक्रिया। तो जम्मू कश्मीर के तमाम मुद्दे और ख़ासकर एक मुद्दा जो गरमाया हुआ है घाटी से, जबरन धर्म परिवर्तन का, तमाम सिख समुदाय के लोगों ने नाराज़गी जताई, हिंदू समुदाय के लोगों ने भी नाराज़गी जताई और तमाम जितने भी अगर घाटी की बात करें मुस्लिम समुदाय के लोगों ने भी नाराज़गी जताई। और जब भी किसी बेटी के साथ गलत हो ना तो तमाम लोगों को एकत्रित होना चाहिए, जस्टिस की बात करनी चाहिए और वो ऐसा देखने को भी मिला। आपको क्या लगता है ये खबर देखकर? आप अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा। तमाम जम्मू कश्मीर की बड़ी खबरें लेकर मैं आपके सामने फिर से हाजिर हूँ। आप लोग देखते रहिए जम्मू परिवर्तन। कैमरामैन अभिषेक कुमार के साथ। जय हिंद।